हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy conceive करना चाहती हैं तो pregnancy conceive पीरियड्स के बाद किस दिन करने के लिए आपको संबंध में रहना चाहिए, कौन सा वो बेस्ट टाइम होता है, कौन सा बेस्ट डे होता है, ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि हम पीरियड्स के बाद किसी भी दिन ट्राई करते हैं और फिर pregnancy हमें कंसीव नहीं होती है। हमें लगता है हमने ट्राई तो किया लेकिन pregnancy conceive क्यों नहीं हुई, क्योंकि महिला का शरीर केवल 24 घंटे के लिए ही तैयार होता है pregnancy conceive करने के लिए। और ये कौन सा टाइम होता है, चलिए आइए जान लेते हैं। एक्चुअली में फ्रेंड्स, पीरियड्स के बाद आपके शरीर के अंदर बहुत सारे हार्मोनल बदलाव होते हैं। पीरियड्स के नेक्स्ट डे से ही महिला के शरीर के अंदर एक बहुत ही अच्छा अंडा बनना शुरू हो जाता है। उनके गर्भाशय के अंदर दो अंडाशय होते हैं जो कि ऑल्टरनेटिव बेसिस पे काम करते हैं। हर महीने कभी राइट या फिर कभी लेफ्ट ओवरीज काम करती हैं। इन ओवरीज के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे अंडे होते हैं, लेकिन हर महीने हार्मोनल चेंजेस के कारण केवल एक अंडा बहुत ही अच्छे से मैच्योर होता है और उसे लगभग चौदह दिन पीरियड्स के बाद लग जाते हैं इस मैच्योरिटी को हासिल करने में। चौदहवें दिन जब आपका ovulation होता है, यानी कि ये अंडा अब वहाँ से चल करके ट्यूब में आ जाता है, फिलोपियन ट्यूब में, और यहाँ पे उसकी लाइफ केवल बारह से चौबीस घंटे की ही होती है। अगर इस बीच में आपने संबंध बना लिया तो आपके अंडे की फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी बहुत होगी।
अगर
दोस्तों, आपने इन चौबीस घंटों के अंदर रिलेशनशिप बना लिया तो आपका एक फर्टिलाइज्ड हो जाता है और फिर वो यूट्रस में ट्रैवल करके इसी फिलोपियन ट्यूब के माध्यम से पहुंच जाता है और इम्प्लांट होता है। टोटल इस प्रक्रिया में आपके बीस या बाईस दिन लग जाते हैं और कई सारी महिलाओं को ज़्यादा या कम समय भी लगता है उनके पीरियड साइकिल के अकॉर्डिंग। जब आपके शरीर में इम्प्लांटेशन होता है, हार्मोन्स बढ़ने लगते हैं pregnancy के, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन। लेकिन फ्रेंड्स, ये जो आपकी pregnancy की जर्नी होती है इसमें ovulation का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही वो खास टाइम होता है जो आपको पहचानना भी ज़रूरी है और इस समय आप इसे काफ़ी आसानी से पहचान सकती हैं क्योंकि आपके शरीर में कुछ बदलाव आपको महसूस होने लगेंगे। सबसे पहला बदलाव होता है फ्रेंड्स कि जब आपके शरीर में आपका ovulation का टाइम नज़दीक आता है, अंडा आपके अंडाशय से बाहर निकलने वाला होता है, तो आपके शरीर में एक हार्मोन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन बढ़ जाता है जिसे एलएच हार्मोन कहते हैं। इस हार्मोन के बढ़ने की वजह से बहुत सारी महिलाओं को नेचुरली कंसेप्शन के लिए ट्राई करने के लिए यानी कि संबंध बनाने का मन करता है, जिसे हम हाई लिबिडो कहते हैं। ये आपको महीने में जिस भी दिन में मिड पार्ट ऑफ पीरियड्स की जर्नी में, यानी कि आपके तीस दिन के अगर पीरियड साइकिल है तो बीच के कुछ दिनों में फील होने लगे नेचुरली आपको रिलेशन बनाने का, तो आप समझ जाइए कि इस समय आपका ovulation होने वाला है। दूसरा और इम्पॉर्टेंट सिम्टम्स होता है फ्रेंड्स कि आपकी बॉडी का तापमान उस समय गिर जाता है। आप बॉडी टेम्परेचर को कैसे नोट करेंगे? सिंपल सी मेथड है, जैसे आप फीवर को नोटिस करते हैं वैसे ही आप एक थर्मामीटर रखिए अपने पास और पीरियड्स के डे वन से ही सुबह उठने के बाद से ही बेड पे ही अपने बॉडी का टेम्परेचर नोट करके रख लीजिए। एक डायरी मेंटेन करिए।
आपको डेली का जो टेम्परेचर है, बॉडी टेम्परेचर, वो मिल जाएगा। आप चौदहवें या पंद्रहवें दिन नोटिस करेंगे कि सडन आपकी जो बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल है उससे आपका बॉडी टेम्परेचर थोड़ा कम हो गया है। तो ये ovulation का वक्त स्टार्ट होने के पहले होता है, तो उस समय रिलेशन में रहना है। तीसरा और इम्पॉर्टेंट सिम्टम्स होता है कि discharge आने लगता है। Ovulation के समय जैसे अंडे का सफ़ेद भाग होता है, ऐसा ही कुछ discharge आपको निचले अंगों से निकलता हुआ दिखाई देगा, जो बिल्कुल लाइट कलर का होता है, पानी के जैसा, उसमें एक खिंचाव सा होता है च्युइंगम के जैसा, और उसमें कोई स्मेल नहीं होता है। ये कई बार बहुत भारी या बहुत कम मात्रा में भी आपको फील हो सकता है। चौथा और इम्पॉर्टेंट लक्षण होता है ovulation के क्रैम्प्स होने, क्योंकि फ्रेंड्स एक की साइज़ थोड़ी ज़्यादा होती है, ट्यूब का पैसेज बहुत कम होता है, तो जब उसमें अंडा जाता है तो बहुत धीरे धीरे ट्रैवल करता है, जिसकी वजह से एक क्रैम्पिंग सी नाभि के नीचे आपको फील होगी, जस्ट नीचे हो सकती है या दाहिने या बाएं तरफ भी हो सकती है, जिसको आप काफ़ी आसानी से हैंडल कर लेंगे। मीठा मीठा सा दर्द होता है। तो अगर ये चारों में से कोई भी लक्षण आप में अपीयर हो रहे हैं इन बेस्ट दिनों में, मिड पार्ट ऑफ पीरियड्स, उस वक्त में आप बिल्कुल ट्राई करिए, pregnancy जल्द रुकेगी और इस समय 99.9% प्रेग्नेंट होने के चांसेस होते हैं।
सो फ्रेंड्स में।
तो इन दिनों को कभी भी आप स्किप ना करें। अगर आप में कोई भी सिम्टम्स अपील नहीं होते हैं तो आप इस वक्त में पीरियड्स के दसवें दिन से ovulation किट का भी सहारा ले सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटे से वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल थी। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगली बार फिर से मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक अपना पूरा ध्यान रखें। टेक केयर दोस्तों एंड थैंक यू.